क्या शाहरुख खान की जवान बॉक्स ऑफिस पर राज करेगी? हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इस वीडियो में हम review करने जा रहे हैं आज सिनेमाघरों में रिलीज हुई फिल्म जवान को, आज यानी गुरुवार को। लेकिन सबसे पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के बाद, इनफैक्ट तुरंत बाद जरूर कीजिएगा। जवान एक्सपेक्टेशंस स्काई हाई, आखिर शाहरुख खान की फिल्म है and Shahrukh Khan after the stupendous success of Pathaan. कहानी कुछ इस प्रकार की है, सारांश में हम कहेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा डिटेल में अगर कहेंगे कहानी तो आपका मजा थोड़ा किरकिरा हो सकता है। सफाई से टू से कि शाहरुख खान एक जवान है, जैसे कि टाइटल सजेस्ट करता है, लेकिन वो अपने आप को एक आम आदमी मानता है और वो करप्शन के खिलाफ आवाज उठाता है। उनका कहना है कि अमीरों के लिए रूल्स बेंड हो जाते हैं, गरीबों के लिए सारे रूल्स काम आते हैं। यानी गरीबों को रूल्स के नाम पर बहुत एक्सप्लॉइट किया जाता है, लेकिन वही रूल्स को बेंड किया जाता है for the rich and the famous. और इसके खिलाफ वो आवाज उठाते हैं, कैसे गवर्नमेंट को, पॉलिटिशियंस को मजबूर करते हैं कि आपको सबको इक्वली ट्रीट करना होगा और कैसे वो गरीबों के लिए, लाचारों के लिए लड़ते हैं, ये बताया गया है। ये जवान है विक्रम राठौड़ उर्फ आजाद यानी Shahrukh Khan. Narmada played by actress Nayanthara, she is the investigating officer. और विक्रम राठौड़ की वाइफ है Aishwarya Rathore, Deepika Padukone in a special appearance. और विलन जो है, जो रिच बिजनेसमैन है, जो पॉलिटिशियंस को मजबूर करते हैं रूल्स बेंड करने के लिए, वो है Kali Gaikwad played by Vijay Sethupathi. Sanjay Dutt भी है एक स्पेशल अपीयरेंस रोल में, ही प्लेज माधवन नायक। और फिल्म के खत्म होते होते वो आते हैं, एक बहुत ही की रोल में है, छोटा रोल है लेकिन बड़ा इंपैक्टफुल रोल है। तो ये पांच मेन कैरेक्टर्स हैं। विक्रम राठौड़ के साथ छह लड़कियां हैं जो उन्हें हेल्प करती है। एक तो है Lakshmi played by Priyamani, second है Iram played by Sanya Malhotra, third है कल्कि played by Leher Khan, fourth है Ishkara played by Girija Oak, fifth है हेलिना प्लेड बाय संजीता भट्टाचार्य और सिक्स्थ है जानवी प्लेड बाय आलिया कुरैशी। तो ये छह उनका साथ देती है और कैसे वो पूरे सिस्टम को हिला देते हैं ये बताया गया है। सारांश में यह कहानी है। आइए सबसे पहले डाइसेक्ट करते हैं या यूं कहिए एनालाइज करते हैं इस फिल्म के स्क्रिप्ट को, यानी कथा, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म की कहानी लिखी है एटली ने, जो कि इस फिल्म के डायरेक्टर भी है। The screenplay is written jointly by Atlee and S Ramana Girivasan.
Dialogues have been penned by Sumit Arora. सबसे पहली बात, एक कॉमन मैन की कहानी है, कॉमन मैन की पीड़ा क्या होती है वो बताया गया है और किस तरह इन कॉमन मैन को जस्टिस दिया जाना चाहिए वो बताया गया है। तो it's a winning story right from the word go. और स्क्रीन प्ले इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है कि आपको एक मिनट भी सोचने का मौका नहीं मिलता है। जैसे फिल्म शुरू होती है आप फिल्म का हिस्सा बन जाते हैं और आपको लगता है अब आगे क्या, अब आगे क्या, अब आगे क्या, और इस प्रकार से आप उस फिल्म का ऐसा हिस्सा बनते हैं मानो आपके सामने स्टोरी अनफोल्ड हो रही है और आप उस कहानी का हिस्सा है। You are a part of the drama that is unfolding on the screen. इस प्रकार का इन्वॉल्वमेंट, इस प्रकार का एंगेजमेंट होता है स्टोरी एंड स्क्रीन प्ले के साथ। बहुत सारे सीन्स हैं जिसमें आप ऐसे पार्टिसिपेट करते हैं, ऐसे सीटी और तालियां बजाते हैं मानो अगर ये हुआ तो आपकी जीत है, नहीं हुआ तो आपकी हार है। कहने का मतलब है कि आप उस कहानी के एक किरदार बन के रह जाते हैं और उस किरदार में ऐसे घुस जाते हैं आप कि आपको लगता है अब मेरा भी पार्टिसिपेशन चाहिए, अगर मेरा पार्टिसिपेशन नहीं मिला तो कहीं ना कहीं कमी रह जाएगी। तो the audience becomes completely one with the characters in the film. और बहुत सारे ऐसे सीन्स हैं जिसमें आप सीटियां बजाएंगे, तालियां बजाएंगे, चीखें मारेंगे। You will applaud the actors, you will applaud the characters on the screen. इस कदर आप अपलॉड करेंगे कि आपको कई बार तो डायलॉग सुनने को नहीं मिलेंगे। तो स्क्रीन प्ले is fantastic. और एक्शन सीन्स में जो थ्रिल आता है, क्योंकि ये out and out action film है, एक्शन सीन्स में जो थ्रिल आता है आप भौचक के रह जाते हैं। एंड माइंड यू, सिर्फ एक्शन में थ्रिल नहीं है, एक इमोशनल अंडरकरंट जो है, देशभक्ति की भावना वाली जो अंडरकरंट की फीलिंग जो है वो इतनी स्ट्रांग है, इतनी स्ट्रांग है कि कूट कूट के पेट्रियोटिज्म वाली भावना आपको महसूस होती है। कहने का मतलब है कि आपको ऐसे लगता है ये फिल्म हमारी कहानी है, ये फिल्म से हमारी सारी पीड़ाएं दूर हो जाएगी, ये फिल्म से कॉमन मैन जो तकलीफों से गुजर रहा है वो सारी तकलीफें खत्म हो जाएगी। It wouldn't be wrong to say that characterization wise Vikram Rathore का जो कैरेक्टर है इस प्रकार का है कि उसे भगवान का दर्जा ऑडियंस दे देती है। ऑडियंस को लगता है जो विक्रम राठौड़ करेंगे, यानी आजाद या विक्रम राठौड़, जो वो करेंगे वो सही है और यही हमारे मसीहा है, यही हमारे हीरो है। And when you are one with the hero in this kind of fashion, nothing can stop the film.
इस फिल्म में भी story and screenplay are absolutely mind boggling. बहुत ही मास अपीलिंग किस्म का ड्रामा है। अब मास अपीलिंग का मतलब ये नहीं कि मासेस को फिल्म पसंद आएगी, ड्रामा पसंद आएगा और फैमिली ऑडियंस, क्लास ऑडियंस उन्हें नहीं पसंद आएगा। नहीं, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। हालांकि मास अपीलिंग ड्रामा है, लेकिन इस प्रकार से बना हुआ है, इस प्रकार से लिखा गया ड्रामा है कि masses, classes, youngsters, older generation, family drama, इसलिए फैमिली ऑडियंसेस को भी बहुत मजा आएगा। Ladies, men, young boys, young girls, यानी किसी को नहीं छोड़ता है। It touches everybody in some way और द अदर, और इसलिए इसका इंपैक्ट दस गुना ज्यादा होता है। तो the story and the screenplay are absolutely tops. And जैसा मैंने पहले भी कहा, बहुत सारे सीन्स हैं जहां पर आपकी चीखें निकल जाएगी, आप चिल्लाएंगे, तालियां बजाएंगे, इतने खुश हो जाएंगे कि आपको लगेगा ये फिल्म तो खत्म होनी ही नहीं चाहिए। इस प्रकार का ड्रामा ऐसे बांध के रखता है ऑडियंस को कि ऑडियंस को लगता है ये ड्रामा चलते ही रहे, चलते ही रहे, बिकॉज प्रॉब्लम्स हैं और प्रॉब्लम्स का समाधान है। और जिस प्रकार से विक्रम राठौड़ उर्फ आजाद सोल्यूशन की मांग करते हैं एंड उन्हें सॉल्यूशंस मिलते हैं, वो इतना आउटस्टैंडिंग तरीका है कि ऑडियंस को भरपूर आनंद आता है, भरपूर मजा आ जाता है। एक और बात, आपको लगेगा ये out and out action film है इसलिए लाइट मोमेंट्स नहीं है। नहीं, इनहेरेंटली ही लाइट मोमेंट्स हैं, इसलिए हालांकि टेंशन बना रहता है, लेकिन रेगुलर इंटरवल्स, इरेगुलर इंटरवल्स पर एक हंसी वाला डायलॉग आ जाता है, एक हंसी वाला सीन आ जाता है, इसलिए the light atmosphere is also beautifully maintained. Sumit Arora ने डायलॉग्स लिखे हैं फिल्म के, एंड डायलॉग्स सीधे जाके दिल को छूते हैं। तो देशभक्ति वाली भावना जो महसूस होती है ऑडियंस को, उस भावना को कोई रोक नहीं सकता है और उस भावना को बार-बार प्रकट होने का मौका मिलता है। बार-बार सीन्स में ऐसे लगता है कि आप सीट पर खड़े रह के, सीट के ऊपर खड़े रह के सीटियां और तालियां बजाए। You get so excited, you just don't want to keep quiet. अगर आप चाहते भी हैं कि आप शांति से फिल्म देखेंगे, आप नहीं देख सकते हैं, आपको पार्टिसिपेटिव होना पड़ेगा क्योंकि माहौल ऐसा बन जाता है। The two writers have written such an outstanding screenplay. The story of course is fantastic and the dialogue writer has complemented the screenplay wonderfully. एक डायलॉग है जहां पर शाहरुख खान काली गायकवाड़ को कहते हैं कि बेटे को हाथ लगाने से पहले, ओ my God, that dialogue is outstanding because लोगों को आर्यन खान का सीन याद आता है in real life. Shahrukh Khan के रियल लाइफ सन आर्यन खान जो अरेस्ट हुए थे, वो सीन याद आता है, वो इंसिडेंट याद आता है, और इसलिए वो डायलॉग में तो भूकंप आ जाता है सिनेमाघरों में। कहने का मतलब है script distinction marks more than distinction marks. ये तो ही बात स्क्रिप्ट की। अब एक नजर डालेंगे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। शाहरुख खान बतौर Vikram Rathore and Azad. He has looked handsome beyond imagination. ऐसे लगे हैं, ऐसे हैंडसम लगे हैं कि आपको उनसे मोहब्बत हो जाएगी। प्लस उनका जो किरदार है, he is so outstanding, so outstanding कि आप सोचेंगे, जैसा मैंने पहले भी कहा, आप सोचेंगे ये हमारे मसीहा है, ये हमारे भगवान है, हमारे खुदा है, जो ये कहेंगे हम करेंगे, हम इनके साथ हैं। And he is the one who can pull India out of the corruption that has pervaded society. कहने का मतलब है he becomes your go to man. और इस प्रकार की फीलिंग अगर आपको हीरो के लिए आती है तो फिर वो ड्रामा, वो फिल्म आपको मजेदार लगती ही है। So Shahrukh Khan has done an outstanding job and he has looked like a million bucks, handsome as ever. And अलग अलग गेटअप्स हैं उनके, हर गेटअप में वो ऐसे छा जाते हैं। इनफैक्ट बूढ़े शाहरुख खान के रोल में आपको उनसे मोहब्बत हो जाती है। कभी-कभी ऐसे लगता है कि यंग शाहरुख खान से भी ज्यादा बेहतर बूढ़े शाहरुख खान लग रहे हैं। You actually just fall in love with him and you are ready to surrender yourself completely to Shahrukh Khan, to Vikram Rathore, to Azad. Nayanthara, Narmada की भूमिका में नयनतारा ने काम बेहतरीन किया है। बहुत ठहराव है उनके काम में and she is looked very beautiful, she is done a wonderful job. Vijay Sethupathi in the role of Kali Gaikwad is absolutely brilliant. क्या होता है, कभी-कभी हीरो एक्स्ट्राऑर्डिनरी होता है लेकिन विलन कमजोर पड़ जाता है। इस फिल्म में ऐसे नहीं है। शाहरुख खान को टक्कर देते हैं विजय सेतुपति और उनका काम, उनका गेटअप, उनका बोलने का अंदाज, डायलॉग डिलीवरी का अंदाज, उनके न्यूएंसेस सब इतने सुपर्ब हैं, इतने एक्स्ट्राऑर्डिनरी है कि आपको उनसे, उनके किरदार से घृणा हो जाती है। काली गायकवाड़ ऐसा किरदार है कि आपको लगता है इसका जितना जल्दी खात्मा हो और जितने बुरे तरीके से खात्मा हो उतनी खुशी मुझे मिलेगी। और ऑडियंस को बहुत बहुत आनंद मिलता है जब एक्चुअली काली गायकवाड़ का खात्मा होता है। सो काली गायकवाड़ के रोल में Vijay Sethupathi is absolutely outstanding. Deepika Padukone in the role of Aishwarya Rathore, छोटा रोल है लेकिन क्या काम किया है। She has looked ravishing and छोटे से रोल में also she stands out. In fact एक पॉइंट आता है जब आपको उनके लिए आंसू बहाने पड़ते हैं। The weak hearted will start crying for her. She is outstanding in a brief role. Sanjay Dutt Madhavan Naik की भूमिका में अगेन छोटा सा रोल, लेकिन क्या इंपैक्ट है उनके प्रेजेंस का और उनके काम का कि आपको उनके किरदार से भी मोहब्बत हो जाती है। He is in one word outstanding. Priyamani जो लक्ष्मी बनी है, she is done a very fine job. Sanya Malhotra Iram की भूमिका में बेहतरीन है। कल्कि की भूमिका में Lehar Khan is absolutely wonderful. Girija Oak in the role of Ishkara is superb.
Sanjeeta Bhattacharya in the role of Helena also stands her own. Alia Qureshi जो जानवी बनी है, she definitely has her moments. Kaveri के रोल में Riddhi Dogra is wonderful. Ashlesha Thakur Alia की भूमिका में she has her moments. Sunil Grover जो ईरानी बने हैं, he springs a very good surprise, बहुत अच्छा काम, बहुत ठहराव वाला काम। एजाज खान एज मनीष, काली गायकवाड़ के छोटे भाई के रोल में मनीष की भूमिका में Eijaz Khan definitely makes his presence amply felt. Sangay Sheltrim as Juju is phenomenal, बहुत मजा आता है उनका काम देखकर, उनकी एक्टिंग देखकर। Sukhi Grewal in the role of Murad is lovely. Shahrukh Khan जब उन्हें बाहुबली बोलकर पुकारते हैं बहुत मजा आता है, इनफैक्ट ऑडियंस की हँसी छूट जाती है। एंड सुजी के रोल में Seeza Saroj Mehta is very cute, very endearing. Of course इनके अलावा बहुत सारे और एक्टर्स हैं, सबने अपना अपना काम बेहतरीन तरीके से किया है। They all have lent wonderful support. तो ये तो हुई बात एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की। अब एक नजर डालेंगे डायरेक्शन और अन्य टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। एटली के निर्देशन में यह फिल्म बनी है और कहना पड़ेगा एटली का निर्देशन इज आउटस्टैंडिंग, फिनोमिनल डायरेक्शन। एक मिनट भी याद रहे, एक मिनट भी ऐसा नहीं है जहाँ पर ऑडियंस का मन भटकता है, ऑडियंस का अटेंशन कम हो जाता है, कहानी में डिप आ जाता है, कहानी थोड़ी बोरिंग हो जाती, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शुरू से अंत तक जो इंटरेस्ट बना रहता है। So hats off to the director, to Atlee's direction. He's done a swell job, a phenomenal job of the narration of the film. Film में संगीत अनिरुद्ध का है एंड लिरिक्स कुमार और इरशाद कामिल के हैं। गाने भले ही बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं हैं, लेकिन जैसे फिल्म चलेगी गानों की पॉपुलैरिटी बढ़ेगी और फिल्म में गाने डेफिनेटली अच्छे लगते हैं। गानों की choreography Farah Khan, Vaibhavi Merchant, Shobhi and Lalita Paulraj का है एंड कहना पड़ेगा that the choreography is very eye filling, क्योंकि गानों के पिक्चराइजेशन में ऑडियंस को एक अलग सी खुशी महसूस होती है। Anirudh background music is super outstanding. क्या बैकग्राउंड म्यूजिक है, क्योंकि एक्शन सीन्स का, थ्रिलिंग सीन्स का, इमोशनल सीन्स का जो इंपैक्ट हाइटन होता है because of the background music, मानो उन सीन्स को चार चाँद लग जाते हैं। So Anirudh background music is just phenomenal. Cinematography G K Vishnu की है जो कि फर्स्ट रेट है। इस प्रकार के कैनवस की फिल्म बनाना और ऐसे सीन्स को पेश करना कोई मामूली बात नहीं है, but cinematographer G K Vishnu has done an outstanding job. Action scenes की कोरियोग्राफी अलग-अलग एक्शन डायरेक्टर्स ने की है। Spiro Razatos, Anal Arasu, Yannick Ben, Craig McRae, Kecha Khamphakdee and Sunil Rodrigues. और कहना पड़ेगा छह एक्शन डायरेक्टर्स ने मिलके एक ऐसी एक्शन फिल्म बनाई है कि आपकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। The action scenes afford so much of thrill and so much of excitement कि लोगों को बहुत ज्यादा मजा आता है। So action scenes are to die for. Production designing T Muthuraj का है जो कि ए वन है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रोडक्शन डिजाइनिंग। और रूबेन का संकलन यानी रूबेन की एडिटिंग इतनी सुपर शार्प है, इतनी सुपर क्रिस्प है कि आपको एक मिनट भी ना सोचने का मौका मिलता है ना बोर होने का मौका मिलता है। कहने का मतलब है कि overall Jawan is a super blockbuster, no questions asked. ये पिक्चर बहुत सारे रिकॉर्ड्स तोड़ेगी एंड ताजुब नहीं होगा अगर ये इंडिया की सबसे बड़ी हिट साबित हो। जी हां, बाहुबली 2 द कंक्लूजन के हिंदी डब्ड वर्जन को ये ओवरटेक कर सकती है, पठान को ये ओवरटेक कर सकती है एंड गदर 2 अभी भी चल रही है। हो सकता है गदर 2 पठान का बिजनेस ओवरटेक करे एंड हो सकता है ये गदर 2 का बिजनेस ओवरटेक करे। कहने का मतलब है that it is going to be one of the biggest hits of Hindi cinema ever. That's a foregone conclusion, absolutely no questions asked. लेकिन बहुत ब्राइट चांसेस है कि ये not just one of the biggest hits of Indian cinema, Hindi cinema. It could be the biggest Hindi cinema ever till now. Yes, it has the potential of being the biggest ever. तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of jawan? Comment section में जाइए और अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा। और अगर आपने भी ये फिल्म देखी है तो हमें ये भी बताइएगा ऑफ कोर्स आपके कमेंट्स द्वारा कि आपको फिल्म कैसी लगी and what according to you will be its total net all India collections in the theatres. Thank you, शुक्रिया, take very good care of yourselves, see you soon.